Hello beautiful souls, this is Saanvi Sharma. I welcome you all to my YouTube channel Soulful Journey. आज मैं आपके लिए कलेक्टिव रीडिंग लेकर आई हूँ। अगर आपके रिलेशनशिप में आपकी आपके पार्टनर के साथ दूरियाँ बरकरार हैं और आप ये समझ नहीं पा रहे हैं कि ये दूरियाँ कम क्यों नहीं हो रही हैं, तो आज की रीडिंग आपके लिए है। आज की रीडिंग का टॉपिक है कि आपके पार्टनर आपसे दूर क्यों हैं। सो, जैसे कि मैंने आपको बताया कि ये कलेक्टिव रीडिंग है, बहुत सारी एनर्जीज निकल कर आएंगी। जो भी एनर्जीज आपके साथ रेजोनेट होंगी आप उन्हीं एनर्जीज को पिक कीजिएगा, बाकी एनर्जीज आप दूसरों के लिए रहने दीजिएगा। आप मेल हैं, फीमेल हैं, मैरिड हैं, अनमैरिड हैं, डिवोर्स्ड हैं, एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर में हैं, लॉन्ग डिस्टेंस रिलेशनशिप में हैं, किसी कॉम्प्लिकेटेड रिलेशनशिप में हैं, नो कॉन्टैक्ट सिचुएशन में हैं, या फिर अभी अभी आपका ब्रेकअप हुआ है, आज की रीडिंग डेफिनेटली आपके साथ रेजोनेट होगी। ये एक जनरलाइज्ड रीडिंग है तो ये सभी के साथ रेजोनेट कहीं ना कहीं करेगी। तो यहाँ पर मैं किसी भी स्पेसिफिक ज़ोडिएक साइन का नाम नहीं लूँगी क्योंकि ये रीडिंग सभी ज़ोडिएक साइंस के लिए है। सो, आइए जानते हैं कि आपके पार्टनर आपसे दूर क्यों हैं। आइए जानते हैं आपके पार्टनर आपसे दूर क्यों हैं। आइए जानते हैं आपके पार्टनर आपसे दूर क्यों हैं। आइए जानते हैं आपके पार्टनर आपसे दूर क्यों हैं। क्या कारण है इन दूरियों का? आपके पार्टनर आपसे दूर क्यों हैं? आखिर आपके पार्टनर आपसे दूर क्यों हैं? सो, पहला कार्ड है ट्रैवलिंग का कार्ड है। The next card is change का कार्ड है। The next card is maturity का कार्ड है। The next card is awareness का कार्ड है। The next card over here is letting go का कार्ड है। And bottom of the deck पर यहाँ पर द लवर्स का कार्ड है। ओके, आइए अब हम एक और डेक से जानते हैं आखिर आपके पार्टनर आपसे दूर क्यों हैं। क्या कारण है आप दोनों के बीच की दूरियों का? आखिर आपके पार्टनर आपसे दूर क्यों हैं? आइए जानते हैं आखिर आपके पार्टनर आपसे दूर क्यों हैं।
आइए जानते हैं। तो पहला कार्ड है यहाँ पर रेस्ट एंड रिकंसीडर का कार्ड है। द नेक्स्ट इज लीड का कार्ड है। The next card over here is balance का कार्ड है। The next card over here is master का कार्ड है। The next card is confront का कार्ड है। And bottom of the deck पर यहाँ पर द लव का कार्ड है। ओके, सो यहाँ पर हम डिटेल में बात करते हैं कि Aakhir Aapke Partner Aapse Dur Kyu Hai. देखिए, इस टाइम पर आपके इस रिलेशनशिप में बहुत बड़े-बड़े चेंजेस आ चुके हैं। अगर आप अपने पार्टनर के पुराने पैटर्न्स पर रिलाई कर रहे हैं, जैसे कि वो पहले अपनी बातों को बहुत खुलकर किया करते थे, जैसे कि आपके पार्टनर अपने लिए स्टैंड लिया करते थे, अगर आप उन पैटर्न्स पर रिलाई कर रहे हैं तो यहाँ पर आपको अपनी एक्सपेक्टेशंस के लेवल को कम करना होगा, क्योंकि जो पुराने आपके पार्टनर के पैटर्न थे, अच्छे जो पैटर्न्स थे, उनमें अब आपके पार्टनर बिल्कुल भी ऑपरेट नहीं करते हैं। आपके जो पार्टनर की एनर्जीज हैं उनके अंदर जो चेंज है वो बहुत बड़ा चेंज है, जिसकी वजह से आज के टाइम पर आपके पार्टनर की पर्सनालिटी एक ट्रांसफॉर्म्ड पर्सनालिटी है। सही को सही कह पाना, गलत को गलत कह पाना, इतना कॉन्फिडेंस आपके पार्टनर के अंदर नहीं है। पहली बात, ये चीज़ करने के लिए समझ होनी चाहिए, उतनी समझ ही इस टाइम पर आपके पार्टनर को नहीं है। आपके पार्टनर और आप दोनों के बीच की जो दूरियों का कारण है वो है मैच्योरिटी की कमी। ये मैच्योरिटी आपके पार्टनर के अंदर भी इस टाइम पर नहीं है और आपके अंदर भी इस टाइम पर उतनी मैच्योरिटी नहीं है। आप ये कहेंगे कि मैम आप हमें कह रही हैं, लेकिन हमारे पार्टनर ही अगर शुरू से इतने मैच्योर होते तो शायद आज चीज़ें इस तरह से ख़राब नहीं हुई होती। ठीक है, आपके पार्टनर ने बेवकूफ़ी की, लेकिन आप भी तो अभी तक इस काल चक्र को समझ नहीं पाए हैं। वक्त बदल गया है। इस रिश्ते में आप अपने पार्टनर से पुराने तरह की एक्सपेक्टेशंस रख रहे हैं तो यहाँ पर गलती आप ही सबसे बड़ी कर रहे हैं। आपको इस रिलेशनशिप को अगर बचाना है तो एटलीस्ट आपको मैच्योर होना पड़ेगा। जो कुछ आपके पार्टनर ने आपके साथ किया, मैं ये नहीं कहूँगी कि आपको उन चीज़ों को भूल जाना चाहिए। उन चीज़ों को भुला पाना उतना आसान नहीं है, लेकिन अगर उन चीज़ों को पकड़ कर भी रखेंगे तो उससे आपके पार्टनर और आपके बीच में सिर्फ एनर्जी गैप ही क्रिएट होगा। आप अपने पार्टनर की एनर्जीज के अंदर कम्प्लीटली एंटर नहीं कर पाएंगे, उनके पर्सपेक्टिव से उनकी ज़िंदगी को नहीं समझ पाएंगे। तो यहाँ पर थोड़ी सी मैच्योरिटी तो आपको दिखानी पड़ेगी। और अगर आप ये सोचें कि मैम हम ये चीज़ क्यों करें, अगर आप ये मानते हैं या ये कहते हैं, तो फिर तो इस रिश्ते में ना आप मैच्योर हो पाएंगे ना आपके पार्टनर मैच्योर हो पाएंगे। रिश्ते को बदलेगा कौन? तो यहाँ पर तो आप एक एडवांटेज दे रहे हैं इस थर्ड पार्टी को। तो दूरियों का कारण आप दोनों की एक दूसरे के प्रति अंडरस्टैंडिंग भी है, जो आज के टाइम पर अंडरस्टैंडिंग नहीं है, मिसअंडरस्टैंडिंग की एनर्जीज आप दोनों के बीच में ज़्यादा एग्जिस्ट कर रही हैं। ठीक है, और आपके दोनों के बीच में दूरियों का कारण ये है कि जब आपके पार्टनर आपसे दूर जा रहे थे या आप दोनों के बीच में डिफरेंसेस क्रिएट हो रहे थे, उस चीज़ को आप दोनों ने बहुत लाइटली लिया। और स्पेशली अगर मैं बात करूं आपकी, आपने उस चीज़ को बहुत लाइटली लिया। आपको ऐसा लगा कि हर रिलेशनशिप में ऐसी प्रॉब्लम्स होती हैं, आपके रिलेशनशिप में वही प्रॉब्लम आ रही है और आपके पार्टनर कब आपसे दूर हो गए आपको समझ भी नहीं आया। उसके बाद आपने अपने पार्टनर से बहुत सारी बातें कहने की कोशिश की, उस टाइम तक आपके पार्टनर की एनर्जीज चेंज हो चुकी थी, आपके पार्टनर ने आपको इंसल्ट किया, आपके पार्टनर ने आपकी कोई बात नहीं सुनी, आपके पार्टनर ने आपकी सेल्फ रिस्पेक्ट पर आघात किया। वो चीज़ें अब आप अपने अंदर बिठाकर बैठे हैं। तो आपको ऐसा लग रहा है कि आपके पार्टनर जो है ना वो आपसे इमोशनली डिटैच हो चुके हैं और आप ही इस रिलेशनशिप में अटक कर रह गए हैं। यहाँ पर आप गलत सोच रहे हैं। आपके पार्टनर अगर आपसे इमोशनली डिटैच हो चुके होते तो उनकी तरफ से वाइब्रेशंस आपको कभी भी रिसीव ना होती, आपको यूनिवर्स ये साइंस ना देते, आप tarot रीडिंग्स तक ना पहुंचते। तो ये जो आपके अंदर गलतफहमी है ना कि आपके पार्टनर आपसे इमोशनली डिटैच हो चुके हैं, इस गलतफहमी को दूर कीजिए, नहीं तो ये कभी आपको आपके पार्टनर के करीब नहीं जाने देगी। ये एनर्जी जो आपको महसूस होती रहती है, ठीक है, यहाँ पर आपको आपके पार्टनर तक पहुंचना पड़ेगा, आपके पार्टनर आप तक नहीं पहुंच पाएंगे। अगर आप ये उम्मीद लगाए बैठे हैं कि आपके पार्टनर आपको रीच आउट करें, वो आपको बताएं कि हाँ वो आपसे कितना प्यार करते हैं, इतनी मैच्योरिटी अगर होती, इतनी अवेयरनेस अगर आपके पार्टनर के अंदर होती तो प्रॉब्लम ही क्या थी, फिर तो इस रिलेशनशिप में किसी भी तरह की प्रॉब्लम ना आपको फेस करनी पड़ती ना आपके पार्टनर फेस करते। इस रिलेशनशिप में आपके पार्टनर की साइड पर अवेयरनेस की कमी है, आपके पार्टनर को इस थर्ड पार्टी का असली चेहरा नहीं पता है। अगर आपके पार्टनर को ये पता लग जाए कि ये थर्ड पार्टी क्या कर रही है तो डेफिनेटली आपके पार्टनर उस चीज़ पर स्टैंड ले सकते हैं, उस चीज़ के लिए कुछ काम कर सकते हैं और अपना रास्ता तैयार कर सकते हैं जिस रास्ते पर चलकर वो आपकी तरफ को पहुंच पाए। अब अवेयरनेस की कमी उनकी साइड पर इस तरह से है। आपकी साइड पर अवेयरनेस की कमी क्या है? आपको ऐसा लगता है कि ये थर्ड पार्टी कुछ नहीं कर रही है, जो कुछ भी कर रहे हैं हमारे पार्टनर कर रहे हैं, हमारे पार्टनर पहले की तरह ही अपनी एनर्जीज में है, हमारे जो पार्टनर हैं वो जानबूझकर ये चीज़ें कर रही हैं। तो ये अवेयरनेस की जो कमी है वो आपकी साइड पर इस तरह से है। ये जो लैक ऑफ अवेयरनेस है ये आप दोनों को एक दूसरे से दूर करती जा रही है। आपकी अंडरस्टैंडिंग आपके पार्टनर के साथ इसी वजह से नहीं बन पाती है या आप कोई इनिशिएटिव लेने के लिए तैयार नहीं होते हैं, क्योंकि आपको ऐसा लगता है कि ये सब कुछ जो हो रहा है वो आपके पार्टनर की मर्जी से हो रहा है। लेकिन अगर मैं उनके साइड से देखूं तो उन्हें तो पता भी नहीं है कि हो क्या रहा है और किस तरह से हो रहा है, ठीक है। तो यहाँ पर ये जो अवेयरनेस की कमी है, वो भी आप दोनों के बीच में दूरियों का कारण बनी हुई है। और सबसे इम्पॉर्टेंट कारण थर्ड पार्टी सिचुएशन। ये जो थर्ड पार्टी है ये आपके पार्टनर को छोड़ नहीं रही है, ठीक है। ये थर्ड पार्टी आपके पार्टनर को आगे नहीं बढ़ने दे रही है। ये थर्ड पार्टी चाहती है कि आपके पार्टनर आपको let go कर दें, और आप क्या कर रहे हैं, आपसे वो बातें भुलाई नहीं जा रही हैं जो आपके पार्टनर ने आपके साथ की। मतलब जब आपके पार्टनर ने आपको दर्द दिया, जब आपके पार्टनर आपसे मूव ऑन हो रहे थे, उस टाइम पर उन्होंने जिस तरह से आपसे बिहेव किया, आपके साथ वो जिस तरह से बात कर रहे थे, जिस तरह से उन्होंने आपको हर्ट किया, वो चीज़ें आप भुला नहीं पा रहे हैं। अब जब तक let go वाली एनर्जीज नहीं चैनलाइज होंगी तब तक नई एनर्जीज का निर्माण नहीं होगा, ठीक है। मैं आपसे ये नहीं कह रही हूँ कि आप अपने पार्टनर को माफ़ कर दीजिए, लेकिन जब तक आपके पार्टनर अपनी एनर्जीज में वापस नहीं आते हैं, इन एनर्जीज को थोड़ा सा साइड में करके अपने पार्टनर के लिए, अपने इस रिलेशनशिप के लिए सोचने की कोशिश कीजिए, क्योंकि आपके पार्टनर इस थर्ड पार्टी को let go नहीं कर पाएंगे। इस थर्ड पार्टी ने आपके पार्टनर के हाथ को इतनी कसकर पकड़ा है कि ये थर्ड पार्टी चाहती ही नहीं है कि आपके पार्टनर इस थर्ड पार्टी से एक परसेंट भी दूर हो। और क्यों चाहेगी ये थर्ड पार्टी? जिस पर्सन को फायदा हो रहा है आपके पार्टनर से, वो क्यों चाहेगा कि आपके पार्टनर आपके पास आ जाएं, या फिर आपके पार्टनर को ये थर्ड पार्टी क्यों रिलीज करेगी? इतना तो दिमाग आपको भी लगाना चाहिए। यहाँ पर लवर्स का कार्ड है। एक और चीज़ है जो आप दोनों को दूर कर रही है, वो ये है कि आपको ऐसा लगता है कि आपके जो पार्टनर है ना, वो आपसे प्यार नहीं करते हैं। देखिए, आपके पार्टनर के साथ आपका कोई ना कोई पास्ट लाइफ कनेक्शन है। आप दोनों आज के टाइम पर एक दूसरे से बहुत सारी एक्सपेक्टेशंस लगाकर बैठे हैं। आपके पार्टनर ने आपको हर्ट किया है, कहीं ना कहीं आपके पार्टनर भी आपके द्वारा हर्ट हुए हैं। आपने वो चीज़ इंटेंशनली नहीं की है, लेकिन आपके पार्टनर ने वो चीज़ मान ली है कि आपने उन्हें हर्ट किया। लेकिन फिर भी आज के टाइम पर आप सोल लेवल पर एक दूसरे के साथ कनेक्टेड हैं। आप अपने पार्टनर से कम्प्लीटली कनेक्ट करते हैं, आपके पार्टनर आपसे कम्प्लीटली कनेक्ट करते हैं। आप ऐसे जो मर्जी कहते रहें कि हमें अपने पार्टनर के साथ नहीं रहना है, हमें अपने पार्टनर के साथ अब अपना जीवन व्यतीत नहीं करना है, ये पर्सन इस तरह के हैं, ये पर्सन उस तरह के हैं, लेकिन दिल ही दिल में आप अपने पार्टनर से कनेक्टेड हैं। तो जब तक आप इस फीलिंग को सरफेस नहीं होने देंगे, आपके ऊपर तो कोई एनर्जी का इस तरह का चेंज नहीं हो रहा है ना कि आपकी फीलिंग्स दबती चली जाएं। आपके पार्टनर की फीलिंग्स को तो चलो दबाया जा रहा है, आपके साथ तो ऐसा कुछ नहीं हो रहा है। आप तो अपने थॉट प्रोसेस के साथ अपनी उस फीलिंग को दबाते चले जा रहे हैं, अपने अंदर किस कई तरह के वहम पाल कर। आप क्या शक कर रहे हैं अपने पार्टनर पर कि वो आपसे प्यार ही नहीं करते हैं। उनका हार्ट चक्रा सिर्फ आपके लिए वाइब सेंड करता है। आपके पार्टनर को ऐसा लगता है कि आपके साथ उनका पास्ट लाइफ कनेक्शन है, तो आपके पार्टनर आपसे प्यार करते हैं। अपने आप को इस क्रॉसरोड की सिचुएशन से निकालिए। आपको अपने दिल की आवाज़ सुनकर ये चीज़ फाइनलाइज कर लेनी चाहिए कि आप अपने इस रिश्ते में रहना चाहते हैं कि नहीं रहना चाहते हैं। अगर इस रिश्ते में रहना है तो हिम्मत की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है, अपने इस रिश्ते के लिए स्टैंड लेने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। ठीक है, इस रिश्ते में आप जब तक फैसला सही से नहीं बना पाएंगे, सही रास्ता आपको नहीं मिल पाएगा। और अगर आप ये कहें कि मैम हमें ही क्यों रास्ते का चयन करना है, हमारे पार्टनर भी तो हमारी तरफ आने के लिए रास्ते का चयन कर सकते हैं, तो ऐसी एनर्जीज मुझे यहाँ पर नज़र नहीं आ रही हैं। आपके पार्टनर के पास चॉइसेस नहीं है, आपके पास चॉइसेस हैं। ठीक है, तो अब आप देख लीजिए इन दूरियों को आप ख़त्म करना चाहते हैं कि नहीं। आपको इस टाइम पर अपने उस सैड जोन से बाहर निकलने की ज़रूरत है। आपके पार्टनर रातों को सो नहीं पाते हैं, रात भर जागकर वो इस बारे में सोचते हैं कि उन्होंने आपको इतना ज़्यादा हर्ट कैसे कर दिया, ज़िंदगी को इतना कॉम्प्लिकेट उन्होंने किस तरह से बना दिया। ठीक है, और उसके बाद उनके अंदर कई तरह के फियर्स डेवलप होने शुरू हो जाते हैं। आपके पार्टनर को ऐसा लगता है कि आज के आज अगर वो आपको अप्रोच करेंगे ना, तो वो आपकी ज़िंदगी को भी एक इमोशनल टर्मोइल में डाल देंगे। वो खुद तो इसी सिचुएशन से गुजर रहे हैं, आपको बार बार दुख देने का उन्हें कोई हक नहीं है। इस वजह से आपके पार्टनर डायरेक्टली आपसे बात नहीं कर पाते हैं। आप में से बहुत सारे लोग ये सवाल पूछते हैं कि मैम हमारे पार्टनर हमें डायरेक्टली ये बातें क्यों नहीं बताते हैं। अगर वो ये बातें आपको बताना चाहें भी तो वो नहीं बता सकते हैं, क्योंकि उन्हें खुद पर उतना यकीन नहीं है। आज आपको आपके सवालों के जवाब मिल गए होंगे कि क्यों आपके पार्टनर आपको कॉल या मैसेज नहीं कर रहे हैं। ठीक है, यहाँ पर आपके पार्टनर एक रिकंसिडरेशन वाली एनर्जीज में है, उन्होंने जो कुछ किया उसको एनालाइज कर रहे हैं आपके पार्टनर, और एक रेस्टिंग जोन पर है। रेस्टिंग जोन का मतलब ये है, ये नहीं कि उन्हें ये रिश्ता नहीं चाहिए, वो अंदर से थकते चले जा रहे हैं, इतना स्ट्रगल कर रहे हैं, इतना स्ट्रगल कर रहे हैं कि अब उनकी ना उम्मीद छूटती चली जा रही है। उन्हें ऐसा लग रहा है कि ये रिश्ता ना स्टेबल कभी हो ही नहीं सकता है। ये भी कारण बन रहा है आप दोनों के बीच की दूरियों का। और आपकी साइड से ये चीज़ क्या हो रही है, आपको ऐसा लग रहा है कि आप तो इतना प्यार करते थे, आपने तो अपने पार्टनर के लिए हर एक चीज़ करने की कोशिश की, आपने अपने पार्टनर को हर कंफर्ट दिया, आपने अपने पार्टनर को उतनी स्पेस दी कि वो अपनी इमोशनल और पर्सनल ग्रोथ कर पाए, लेकिन आपके पार्टनर ने क्या किया, आपको हर्ट किया, आपको तकलीफ पहुंचाई। ठीक है, आप भी इन चीज़ों को रिकंसीडर कर रहे हैं बार बार। अगर सिर्फ यही चीज़ें सोचते चले जाएंगे कि आपके पार्टनर को ऐसा करना चाहिए था, आपके पार्टनर को वैसा करना चाहिए था और उन्होंने नहीं किया, तो ये दूरियां कभी ख़त्म नहीं होने वाली हैं। इस रिलेशनशिप में ये दूरियां इस वजह से भी बरकरार हैं क्योंकि इस रिलेशनशिप में कोई लीडरशिप रोल अदा नहीं कर रहा है।
इस रिलेशनशिप में इल्यूजन बहुत ज़्यादा है, एक दूसरे पर आरोप लगाने आसान है, लेकिन रिश्ते को उसकी सही मंजिल तक पहुंचा पाना बहुत डिफिकल्ट है। आप ऐसा सोचते हैं कि आप क्यों लीडरशिप रोल अदा करें इस रिलेशनशिप में, जब गलत आपके पार्टनर ने किया तो सही भी उन्हें ही करना चाहिए। ये आपका पर्सपेक्टिव है, गलत नहीं है, बिल्कुल सही है, लेकिन सामने वाला भी तो उन हालातों में होना चाहिए। आपके पार्टनर उन हालातों में नहीं है जो वो इस रिलेशनशिप का चार्ज अपने हाथ में ले पाए। ऐसा नहीं है कि वो ये चार्ज लेना नहीं चाहते हैं, बिल्कुल लेना चाहते हैं, लेकिन ले नहीं पा रहे हैं। ये फैक्ट है आपके इस रिलेशनशिप का, इसे एक्सेप्ट कर लीजिए। इस रिलेशनशिप में बैलेंस की बहुत ज़्यादा कमी है। इमोशंस आपके अंदर भी आपके पार्टनर को लेकर बहुत ज़्यादा है। डे ड्रीमिंग आप भी अपने पार्टनर के लिए करते हैं, लेकिन इस टाइम पर आपको अपने पार्टनर को समझने में बहुत ज़्यादा डिफ़िकल्टी हो रही है। आप ये समझ नहीं पा रहे हैं कि ये रिश्ता किस तरह से बैलेंस में आ सकता है, किस तरह से आपके पार्टनर इस टाइम पर रिएक्ट कर रहे हैं। अगर वो इतनी पेनफुल सिचुएशन में है तो वो खुश कैसे रह सकते हैं। ये चीज़ें सोचकर आप भी बहुत ज़्यादा परेशान हैं, लेकिन परेशान नहीं होना है आपको। आप ये चीज़ समझ लीजिए कि आपके इस रिलेशनशिप में एक्शन और इमोशन के बीच में बहुत ज़्यादा इम्बैलेंस है, वहाँ पर बैलेंस नहीं बैठ पा रहा है। जब इमोशंस हाई होते हैं तो एक्शन ज़ीरो हो जाते हैं, जब एक्शन हाई होते हैं तब उस टाइम पर ये नहीं आपके पार्टनर सोच पाते हैं कि वो कर क्या रहे हैं, उस टाइम पर इमोशन ज़ीरो हो जाते हैं। तो यहाँ पर जब तक ये संतुलन नहीं बैठेगा फेमिनाइन और मैस्कुलाइन एनर्जीज के बीच में, तब तक इस रिलेशनशिप में ये दूरियाँ ख़त्म नहीं होंगी। अंदर एक मन बनाना पड़ेगा, दोनों को मन बनाना पड़ेगा कि अगर इस रिश्ते को मजबूत करना है तो आपको स्टैंड लेने की ज़रूरत है। इस टाइम पर ये चीज़ मैं आपके पार्टनर को ज़्यादा सजेस्ट नहीं करूँगी, मैं ये चीज़ आपको सजेस्ट करूँगी, क्योंकि अगर आपकी तरफ से ये बैलेंस बैठ गया ना तो एक्शन लिया जाएगा और उससे आपके पार्टनर अपनी एनर्जीज में वापस आ जाएंगे और तब ये दूरियां अपने आप ख़त्म होंगी। आपका एक कदम, वहाँ से बाकी सारे कदम आपके पार्टनर खुद चलेंगे। इस तरह से ये बैलेंस में आएगा रिलेशनशिप, तब ये दूरियां ख़त्म होंगी। आप क्या कर रहे हैं, अपने इमोशंस को दबाते चले जा रहे हैं। आपको ऐसा लग रहा है जब आपके पार्टनर ने आपके इमोशंस की कदर नहीं की तो इन इमोशंस को हाईलाइट करने का कोई फ़ायदा नहीं है। आपके पार्टनर ने कभी आपको समझा ही नहीं, लेकिन अपने दिल की आवाज़ को सुनिए। क्या आपका दिल ये चीज़ कहता है? बिल्कुल भी नहीं कहता है। आपका दिल ये कहता है कि आप अपने पार्टनर से बहुत प्यार करते हैं।
वहाँ पर आपके पार्टनर के अंदर जो उनका प्यार है उसे दबाने की बाहर से कोशिश की जा रही है। आपके पार्टनर के इमोशंस कहीं हाईलाइट ना हो जाए, इस चीज़ का पूरा ख्याल ये थर्ड पार्टी रख रही है। इसी वजह से तो बार-बार आपके पार्टनर की एनर्जीज को चेंज करती है। और ये जो एनर्जी को चेंज करने वाला प्रोसेस है, चाहे फिर वो ब्लैक मैजिक के थ्रू हो, चाहे वो स्पेल वर्क के थ्रू हो, चाहे मैनिपुलेशन के थ्रू हो, उससे आपके पार्टनर की एनर्जीज लोअर हो जाती हैं और ये इमोशंस दब जाते हैं। ये प्रोसेस आपके पार्टनर को आपके सामने गलत साबित कर रहा है। आपके पार्टनर एक्चुअली इस थर्ड पार्टी की वजह से ही आपसे दूर है। बाकी जो मिसअंडरस्टैंडिंग की एनर्जीज हैं वो तो शायद आपको यहाँ पर समझ आ रही होंगी कि किस तरह की एनर्जीज चल रही हैं, किस तरह से आप अपने पार्टनर को नहीं समझ पा रहे हैं, किस तरह से आपके पार्टनर आपको नहीं समझ पा रहे हैं। ये सारी चीज़ें शायद आज आपको क्लियर हो गई होंगी। और भी एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम है आपके इस रिलेशनशिप में, और वो ये है कि इस रिलेशनशिप की जो भी सच्चाई है वो कहीं ना कहीं आप भी जानते हैं। आपको भी पता है कि आप अपने पार्टनर को तो इसी तरीके से ब्लेम करते चले जा रहे हैं, लेकिन असली कारण आप दोनों के बीच की दूरियों का ये थर्ड पार्टी एनर्जी है। और आपके पार्टनर ऐसे नहीं थे कि वो आपसे कभी बिल्कुल प्यार करते ही नहीं थे। आपके इस रिश्ते की सच्चाई ये है कि अब आपके पार्टनर की जो ये ट्रांसफॉर्मेशन की एनर्जीज हैं ये इस थर्ड पार्टी द्वारा चैनलाइज हुई हैं। ये सच आपको भी पता है। इस सच को एक्चुअली आप कन्फ्रंट नहीं कर रहे हैं, इस सच से आप भाग रहे हैं। इस सच से भागने का कोई फायदा नहीं है, इस सच को अपनाना ज़रूरी है। और जो आपके पार्टनर हैं वो इस टाइम पर इस सच को देख ही नहीं पा रहे हैं। कन्फ्रंट करना तो बहुत दूर की बात है। आप अपने पार्टनर को तो हर एक सिचुएशन के लिए जिम्मेवार मानते हैं, लेकिन कहीं ना कहीं डरते तो आप भी इस थर्ड पार्टी से हैं, क्योंकि आपको पता है कि इस थर्ड पार्टी के एक्शंस के जैसे आप एक्शंस नहीं ले सकते हैं। मैं आपको इस थर्ड पार्टी के जैसे एक्शंस लेने के लिए कह भी नहीं रही हूँ। अपना कर्मा खराब करने की कोई ज़रूरत नहीं है। ये रिश्ता आपका है। अपने इस रिश्ते को आपको किसी के लिए let go करने की ज़रूरत नहीं है। इस रिश्ते में आपके पार्टनर ने आपसे सच्चा प्यार किया है, ये बात आप भी बेहतर जानते हैं। ये चीज़ मुझे आपको एक्सप्लेन करने की ज़रूरत नहीं है, आपका दिल जानता है। लेकिन अगर इस रिश्ते की सच्चाई से भागेंगे कि इसमें एक थर्ड पार्टी एनर्जी है और वो आपके पार्टनर को आपसे दूर कर रही है, तो आप इस रिश्ते को कभी दोबारा हासिल नहीं कर पाएंगे।
आपके रिश्ते की एक और बहुत बड़ी सच्चाई है, वो ये है कि प्यार आप दोनों को एक दूसरे के साथ है, लेकिन इस प्यार का इजहार होना अब बंद हो गया है। न तो आप अपने पार्टनर से अपने प्यार का इजहार कर पाते हैं, जबकि आप अपने पार्टनर से हर एक बात कहने के लिए तैयार बैठे हैं। आप बताना चाहते हैं उनसे कि आप उनसे कितनी मोहब्बत करते हैं, लेकिन ये इजहार अब आप नहीं कर पा रहे हैं क्योंकि आपके पार्टनर आपकी कोई बात ही नहीं सुन रहे हैं। इसलिए सेल्फ रिस्पेक्ट के चलते आप अपने पार्टनर से अपने दिल की बात नहीं कहेंगे, ठीक है। लेकिन आपके पार्टनर भी आपसे प्यार करते हैं, वो अपने हालातों के चलते, अपनी मजबूरियों के चलते आपके सामने अपने दिल की बात नहीं रखेंगे। तो जब प्यार दोनों साइड है तो इस थर्ड पार्टी को कोई हक नहीं है आप दोनों के इस प्यार को तोड़ने का, इस प्यार को अलग कर देने का। आप ये थर्ड पार्टी को हक आप या आपके पार्टनर ही दे रहे हैं। इस थर्ड पार्टी की एलिमिनेशन आपके रिश्ते में बहुत ज़रूरी है। अगर एक बार इस रिलेशनशिप पर आप अपना चार्ज बनाएंगे, लीडरशिप रोल में आएंगे, तो आपको आपके पार्टनर के साथ रीयूनियन की एनर्जीज में एंटर करने से कोई भी नहीं रोक सकता है। अपने इस रिश्ते में मजबूती लेकर आइए। उसके लिए पहले आपको ये जानने की ज़रूरत है कि आपके रिलेशनशिप में क्या ब्लॉकेजेस हैं। जब आप ब्लॉकेजेस को समझेंगे तभी आपको पता लगेगा कि उन्हें ओवरकम किस तरह से किया जा सकता है। आप अपने रिलेशनशिप के लिए एक रीडिंग लीजिए, उसमें अपने पार्टनर की एनर्जीज को जानिए, उनकी ब्लॉकेजेस को जानिए, अकॉर्डिंगली आप उनके लिए कोई हीलिंग या फिर कोई रेमेडी गो थ्रू कर सकते हैं। अगर आप मेरे साथ ये रीडिंग बुक करना चाहते हैं तो मेरे व्हाट्सएप के थ्रू या फिर मेरी ईमेल आईडी के थ्रू आप ये रीडिंग बुक कर सकते हैं। मेरा व्हाट्सएप नंबर और ईमेल आईडी स्क्रीन पर फ्लैश होंगे। ओके, सो आई होप आज की रीडिंग से आपको बहुत सारी चीज़ों को लेकर क्लैरिटी मिली होगी। नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा ये रीडिंग आपको कैसी लगी। वीडियो पसंद आई है तो लाइक करना मत भूलिएगा, अपने नियर एंड डियर वंस के साथ शेयर ज़रूर कीजिएगा। हो सकता है किसी को अपनी लाइफ को लेकर, अपने रिलेशनशिप्स को लेकर कुछ क्लैरिटी मिल सके। So do share my video also. अगर आप मेरी रीडिंग से इन्फ्लुएंस्ड हैं और किसी पर्सनलाइज्ड प्रॉब्लम का सॉल्यूशन मुझसे चाहते हैं तो आप अपनी पर्सनलाइज्ड रीडिंग मेरे साथ बुक कर सकते हैं। ये बुकिंग आप मेरे व्हाट्सएप के थ्रू या फिर मेरी ईमेल आईडी के थ्रू कर सकते हैं। मेरा व्हाट्सएप नंबर और ईमेल आईडी स्क्रीन पर फ्लैश होंगे। जिन लोगों ने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, आप प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा, जिससे कि आपको नए नए वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहे। मेरा एक और चैनल भी है soul divine journey tarot, link आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। उस चैनल पर मैं कुछ ऐसी वीडियोस पोस्ट करती हूँ जो आपको आपकी लाइफ को चैनलाइज करने में मदद करती हैं और मैं अपनी डेली एंजलिक गाइडेंस रोज रात आठ बजे उस चैनल पर पोस्ट करती हूँ। सो आप प्लीज़ उस चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए और वहाँ पर भी बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा, जिससे कि वहाँ के लिए भी आपको सभी नोटिफिकेशंस मिलती रहें।
उस चैनल का लिंक भी आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। So thanks for watching, see you soon.